नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel quality content studio पर। तो दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं भारत का संविधान एवं भारत की राज्य व्यवस्था के संबंध में। इसके अंतर्गत आज हम लोग कवर करने वाले हैं bhag 2, जिसके अंतर्गत हम लोग पढ़ेंगे नागरिकता के संबंध में। इससे संबंधित आज हम लोग top most important MCQs cover करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से भारतीय संविधान के किस भाग में नागरिकता का वर्णन है? तो नागरिकता का वर्णन है ऑप्शन नंबर सी, bhag 2 में। सेकंड नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत में नागरिकता का प्रावधान किस देश से लिया गया है? तो नागरिकता का प्रावधान लिया गया है ऑप्शन नंबर बी, ब्रिटेन से। थर्ड नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत में निम्नलिखित में से कैसी नागरिकता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, एकल नागरिकता भारत में अपनाई गई है, जबकि अमेरिका में दोहरी नागरिकता का प्रावधान है। फोर नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से नागरिकता के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो नागरिकता का वर्णन bhag 2 में है, अनुच्छेद 1 से 5 में इसका वर्णन किया गया है। इसका प्रावधान ब्रिटेन से लिया गया है, भारत में एकल नागरिकता का प्रावधान है। तो इस प्रकार इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी कथन इसके सही होंगे। फाइव नंबर क्वेश्चन है हमारा कि इनमें से अनुच्छेद 5 के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो 5 में यह प्रावधान है कि संविधान के लागू होने के समय भारत के कौन नागरिक थे, किन लोगों को संविधान के लागू होते समय 26 जनवरी 1950 को नागरिकता प्रदान की गई थी। इसके लिए ज़रूरी था कि उसका जन्म भारत में हुआ हो, उसके माता या पिता का जन्म भारत में हुआ हो, या फिर संविधान को लागू होने के 5 वर्ष पहले भारत में रह रहा हो, यानी कि 26 जनवरी 1950 से 5 वर्ष पहले वो भारत में रह रहा हो, तब उसे नागरिकता प्रदान की गई थी अनुच्छेद 5 के अंतर्गत, जो भारत का मूल निवासी हो। तो इस प्रकार इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एफ, उपरोक्त सभी कथन इसके सही होंगे। तो, अ, संविधान के लागू होने के समय जिन लोगों को नागरिकता प्रदान की गई थी, जो भारतीय नागरिक थे, उसके संबंध में कौन-कौन सी कंडीशन थी, ये उसके संबंध में दिया गया है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से अनुच्छेद 6 के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो 6 के संबंध में पाकिस्तान से भारत आने वाले लोगों के संबंध में नागरिकता का प्रावधान था। तो इस प्रकार इसका सही आंसर होगा option number A. Seven number question है हमारा कि इनमें से किस अनुच्छेद में भारत से पाकिस्तान जाने वाले लोगों के संबंध में नागरिकता का प्रावधान है? तो पाकिस्तान से भारत आने वाले लोगों के संबंध में नागरिकता का प्रावधान था अनुच्छेद 6 में, जबकि भारत से पाकिस्तान को जाने वाले लोगों के संबंध में नागरिकता का प्रावधान था ऑप्शन नंबर सी अनुच्छेद 7 में।
एट नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत से बाहर रहने वाले भारतीय मूल के लोगों के नागरिकता के संबंध में निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में प्रदान किया गया है? तो भारत से बाहर रहने वाले भारतीयों के संबंध में जो नागरिकता का प्रदान है वो ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद आठ में किया गया है। नाइन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस अनुच्छेद के अंतर्गत यदि कोई व्यक्ति किसी दूसरे देश की नागरिकता ग्रहण कर लेता है तो उसकी भारतीय नागरिकता स्वतः समाप्त हो जाती है, यह प्रदान किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद नौ के अंतर्गत। यदि कोई व्यक्ति दूसरे देश की नागरिकता ग्रहण कर लेता है तो उसकी नागरिकता भारतीय नागरिकता स्वतः ही समाप्त हो, हो जाती है। इसका प्रदान अनुच्छेद नौ में है। टेन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से नागरिकता के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो नागरिकता के संबंध में जैसा कि हम जानते हैं कि भाग दो में नागरिकता का प्रदान है और अनुच्छेद पाँच से लेकर ग्यारह तक के अनुच्छेद में नागरिकता का प्रदान किया गया है। पाँच में संविधान लागू होते समय नागरिकता का प्रदान है और छः में पाकिस्तान से भारत से आने वाले लोगों के संबंध में नागरिकता का प्रदान था और सात में भारत से पाकिस्तान जाने वाले लोगों के संबंध में नागरिकता का प्रदान है और अनुच्छेद आठ में भारत से बाहर रहने वाले भारतीय मूल के लोगों के से संबंधित नागरिकता का प्रदान है। यदि कोई व्यक्ति दूसरी देश की नागरिकता ग्रहण कर लेता है तो उसकी भारतीय नागरिकता स्वतः ही समाप्त मानी जाती है। इसका प्रदान अनुच्छेद नौ में है। नागरिकता के प्रदानों का संसद में संसद के चाहने तक बना रहना इसका प्रधान अनुच्छेद दस में है, यानी कि जब तक संसद चाहेगा नागरिकता का प्रदान तब तक बना रहेगा, इसका प्रदान है अनुच्छेद दस में। तो नागरिकता से संबंधित के, केवल कानून कौन बना सकती है? तो संसद, इसका प्रधान है अनुच्छेद ग्यारह में। तो इस प्रकार इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एच, उपरोक्त सभी कथन इसके सही होंगे। इलेवन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि सर्वप्रथम नागरिक संशोधन अधिनियम किस वर्ष लाया गया था? तो नागरिक संशोधन अधिनियम आया था सर्वप्रथम ऑप्शन नंबर ए 1955 ईस्वी में। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अभी तक नागरिक संशोधन अधिनियम 1955 में कितनी बार और कब संशोधन किया जा चुका है? तो अभी तक इसमें छः बार संशोधन हुआ है। कब कब? तो उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ बानवे, दो हज़ार, दो हज़ार पाँच, दो हज़ार पंद्रह और 2019 में। तो इस प्रकार इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, उपरोक्त दोनों कथन सही हैं। थर्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि नागरिक संशोधन अधिनियम 1955 के तहत नागरिकता कितने प्रकार से ग्रहण की जा सकती है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, उपरोक्त दोनों कथन इसके सही होंगे। तो नागरिक संशोधन अधिनियम 1955 के तहत नागरिकता पांच प्रकार से ग्रहण की जा सकती है: जन्म से, वंश से, पंजीकरण से, देशीकरण से, किसी भूभाग को भारत में शामिल करके। तो पांच प्रकार से नागरिकता नागरिक संशोधन अधिनियम 1955 के तहत ग्रहण की जा सकती है।
फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किसी व्यक्ति को जन्म से नागरिकता ग्रहण करने के लिए क्या ज़रूरी है? तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि नागरिक संशोधन अधिनियम 1955 के तहत पाँच प्रकार से व्यक्ति नागरिकता ग्रहण कर सकता है भारत की। उसमें सबसे पहले है जन्म से नागरिकता ग्रहण करने के संबंध में क्या ज़रूरी होगा। तो जन्म से नागरिकता ग्रहण करने के लिए आपको ज़रूरी है कि आ, उस बच्चे का जन्म भारत में हुआ हो या उसके माता-पिता में से कोई एक भारतीय हो और जो भारतीय नहीं है वो अवैध प्रवासी ना हो, यानी कि यदि पिता भारतीय है तो माता ने अवैध प्रवास ना किया हो भारत में। तो इस प्रकार इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी कथन इसके सही होंगे। नागरिकता ग्रहण करने के लिए आपको ये कंडीशन फुलफिल करनी पड़ेगी। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किसी व्यक्ति को वंश से नागरिकता प्राप्त करने के लिए क्या ज़रूरी है? माता या पिता में से कोई एक भारतीय हो, इसके अलावा बच्चे के जन्म के एक वर्ष के अंदर भारतीय दूतावास में पंजीकृत हो। तो इस प्रकार इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, उपरोक्त दोनों कथन इसके सही होंगे। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि पंजीकरण के माध्यम से नागरिकता प्राप्त करने के लिए किसी व्यक्ति के लिए क्या ज़रूरी है? तो किसी व्यक्ति को पंजीकरण के माध्यम से भारतीय नागरिकता ग्रहण करनी है तो उसके लिए ज़रूरी है कि आपको कम से कम सात वर्ष भारत में निवास करना होगा। उसमें छः प्लस एक का मतलब है कि छः वर्ष आप भारत में निवास कर रहे हो और छः वर्ष के बाद ही आप पंजीकरण के माध्यम से भारत में नागरिकता प्राप्त करने के लिए अप्लाई कर सकते हैं और अप्लाई के दौरान एक वर्ष भारत में निवास करना होगा। तो इस प्रकार टोटल कम से कम सात वर्ष आपको भारत में निवास करना होगा। छः वर्ष के बाद आप पंजीकरण कर सकते हैं और एक वर्ष पंजीकरण के बाद भी आपको भारत में रहना होगा, तब आपको पंजीकरण के माध्यम से भारतीय नागरिकता प्रदान की जाएगी। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किसी व्यक्ति को देसीकरण के माध्यम से नागरिकता देने के लिए क्या ज़रूरी है? तो भारत सरकार किसी व्यक्ति को देसीकरण के माध्यम से नागरिकता प्रदान करना चाहती है तो उसके लिए ये ज़रूरी बातें हैं। वो बातें हैं कि 10 वर्ष से भारत में वो निवास कर रहा हो या फिर आठवीं अनुसूची की किसी भाषा का ज्ञाता हो, अच्छा उसका चरित्र हो या फिर वैज्ञानिक या लेखक हो यानी कि विशेषज्ञ हो। तो इस प्रकार इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई, उपरोक्त सभी कथन इसके सही होंगे। तो ये बातें ज़रूरी है जब देसीकरण के माध्यम से नागरिकता दी जा रही हो तो। तीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भारत सरकार किसी अन्य देश को या उसके किसी हिस्से को भारत में शामिल कर लेती है तो शामिल किए गए हिस्से के नागरिक भी भारत के नागरिक बन सकते हैं। तो इस प्रकार इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, हाँ।
यानी कहने का तात्पर्य यह है कि भारत सरकार यदि किसी देश को या उसके हिस्से को भारत में शामिल करती है तो उस हिस्से में रहने वाले जो नागरिक हैं वो भारतीय नागरिक बन सकते हैं अपने आप। तो इसका सही आंसर होगा वो भी स्वतः ही भारतीय नागरिक बन जाएंगे जब भारत सरकार उस हिस्से को भारत में शामिल कर लेगी। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि नागरिक संशोधन अधिनियम 1955 के तहत भारत की नागरिकता कितने प्रकार से समाप्त की जा सकती है। तो यहाँ पूछा जा रहा है समाप्त कितने प्रकार से की जा सकती है भारतीय नागरिकता। तो तीन प्रकार से, समाप्त करना, वंचित करना या परित्याग करना। समाप्त करने से तात्पर्य यह है कि यदि कोई व्यक्ति दूसरे देश की नागरिकता ग्रहण कर लेता है तो उसकी नागरिकता स्वतः ही समाप्त हो जाती है। और दूसरी बात है कि वंचित करना, वंचित करने से तात्पर्य यह है कि यदि कोई व्यक्ति गलत तरीके से नागरिकता ग्रहण करता है तो उसको वंचित किया जा सकता है भारतीय नागरिकता से, या फिर देशद्रोह करता है, या फिर नागरिकता ग्रहण करने से पाँच वर्ष के अंदर यदि उस व्यक्ति को दो वर्ष की सज़ा हो जाती है तो उसकी नागरिकता से उसे वंचित कर दिया जाता है। और परित्याग करना यानी स्वेच्छा से त्यागना। तो इस प्रकार इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई, उपरोक्त सभी कथन सही होंगे। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है हमारा कि caa 2019 के संबंध में कौन सा कथन सही है, यानी नागरिक संशोधन अधिनियम 2019 के संबंध में कौन सा कथन सही है। तो इसका पूरा नाम है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, नागरिक संशोधन अधिनियम 2019। ये पारित कब हुआ था? तो 11 दिसंबर 2019 को ये पारित हुआ था, लागू हुआ 11 मार्च 2024 ईस्वी को। इसके तहत पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से आने वाले अल्पसंख्यक सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन, पारसी और हिंदू को नागरिकता प्रदान करने का प्रावधान किया गया है। तो ये एक्ट एक ऐसा एक्ट है जिसके तहत तीन देश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश, इसमें जो भी प्रताड़ित किए गए अल्पसंख्यक हैं जैसे सिख, ईसाई, बौद्ध और जैन, हिंदू और पारसी, इसमें याद रहे कि मुस्लिम वर्ग को शामिल नहीं किया गया है। इसके तहत दिसंबर 2014 से पहले जो व्यक्ति भारत में रह रहे हों उनको नागरिकता दी जाएगी और 2014 के बाद लगातार छः वर्ष तक भारत में रह रहे हों उनको नागरिकता प्रदान की जाएगी। जो व्यक्ति अभी हाल ही में भारत आया हो उसे कम से कम पाँच वर्षों तक भारत में रहना होगा, उसे नागरिकता प्रदान की जाएगी। इससे पहले यह प्रावधान 11 वर्ष का था, यानी कि जो व्यक्ति अब पाँच वर्ष भारत में रह रहा हो, इससे पहले यह 11 वर्ष रहता था तब उसे नागरिकता प्रदान की जाती थी, लेकिन इस एक्ट के तहत पाँच वर्ष इसे कर दिया गया है। यह अधिनियम अनुसूची छः में शामिल जितने भी राज्य हैं जैसे कि असम, त्रिपुरा, मेघालय और मिजोरम, इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और मणिपुर में यह अधिनियम लागू नहीं होता है। तो इस प्रकार इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एच, उपरोक्त सभी कथन इसके सही होंगे।
यदि आप पूरी पॉलिटी की पीडीएफ परचेस करना चाहते हैं, जो भी टॉपिक अभी तक जो पढ़ाए जा चुके हैं, जो आगे पढ़ाए जाने हैं, उन सभी की Mcq की पीडीएफ कंपाइल करके एक पीडीएफ में आपको दी जाएगी मात्र एक सौ पचास रुपये में। यदि आप इसे परचेस करने के लिए इच्छुक हैं तो इस दिए गए नंबर पर पीडीएफ लिखकर व्हाट्सअप करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक take care and good bye.